नमस्कार हिमाचल अभी अभी देख रहे हैं आप में हूँ आपके साथ काजोल चाहाई हमारे देश में एक से एक मंदिर है और इनमें ऐसे कई मंदिर है जिसमें कई रहस्ते हैं आज हम आपको एक ऐसे ही मंदिर के बारे में बताने जा रहे हैं जहां सूर्य अस्त होने से पहले ही लोग भाग जाया करते हैं रात को तो यहां भूल कर भी कोई नहीं रुखना चाहता ऐसे माना जाता है कि इनसान यहां रात को रुख जाता है तो वो पत्थर बन जाता है किराडु मंदिर को राजस्थान का खजूराहों भी कहा जाता है दक्षिन भारतीय शाली में बना यह मंदिर अपनी संस्थाप्य कल्या के लिए दुन्या भर में प्रसिद है कहते हैं कि 1161 ईसा पूर्व इस जखा का नाम किराड कूक था बता दें कि गिराडू पांच मंदिरों की एक श्रिंखला है जिसमें विश्णु मंदिर और शिव मंदिर ही थोड़े बहुत ठीक हालत में हैं जबकि बाकी के मंदिर खंडर बन चुके हैं और खंडर में तब्दिल हो चुके हैं इन मंदिरों का निर्मान किसने करवाया ये कोई नहीं जानता लेकिन मंदिरों की गिरावबनावट को देखकर लगता है कि ये अंदाजा लगाया जाता है कि शायद दक्षिन के गुर्चर, प्रतिहारवंश, संगमवंश या फिर गुप्तवंश के काल में इसका निर्मान कि मानेता है कि कई साल पहले की राडू में एक सिद्ध साथ हूँ अपने कुछ शिष्य के साथ आए थे एक दिन वो अपने शिष्य को वहीं छोड़कर कहीं ब्रह्मन के लिए चले गए इसे बीच एक शिष्य की तबियत खराब हो गए जिसके बाद बाकी शिष्य ने गाउवा को शाब दिया कि सूरियास होने के बाद सब ही लोग पत्थर बन जाएंगे ये भी कहा जाता है कि एक महिला ने साथू के शिष्य की मदद की थी इसलिए उस साथू ने महिला से कहा था कि वो शाम ढ़लने से पहले गाउँ छोड़कर चली जाए और पीछे मुरकर ना देख अब सच्चाई क्या है ये तो कोई भी नहीं जानता चलिए आप ही के लिए बस इतना ही नमस्कार बीती आदों से नाता सहिष ना सीखा हाथ थाम कर जिनके चलना सीखा गिरने लगती जब तो उनसे संबलना सीखा उनकी डांट से खुद को तराशना सीखा गर से दूर होकर भी दिल को हमेशा ये एहसास रहता है उनका प्यार और फिक्र हमेशा मेरे साथ रहता है भूशन जूलर्स अनमोल रिष्टों के लिए